आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा सवाल है, एक दुकान 20 प्रतिशत बट्टा देती है, निम्नलिखित में से प्रत्येक का विक्रय मूल्य क्या होगा? और यहाँ पे हमारे पास तीन वस्तु तीन वस्तुओं के मूल्य दे रखे हैं। रेस 120 अंकित मूल्य वाली एक पोशाक, दूसरा है 750 अंकित मूल्य वाली एक जोड़ी जूते और 250 रुपये अंकित मूल्य वाली एक ठेला। तो इस क्वेश्चन को हल करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे लिखूँगा, हमें क्या बोल रखा है कि दुकान 20 प्रतिशत बट्टा देती है। तो 20 प्रतिशत बट्टा का मतलब क्या है? सौ रुपये पे 20 रुपये का बट्टा। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा, दिया गया है। क्या दिया हुआ है? सौ रुपये पर बीस रुपया बट्टा देती है। तो क्या हुआ ये? बीस प्रतिशत बट्टा। तो सौ रुपये पे बीस रुपया बट्टा है तो एक रुपये पर बट्टा कितना होगा? एक रुपये पर जो हमारा बट्टा होगा वो होगा बीस बटा सौ। अब हमारा सबसे पहला क्या है? ए रेस 120 अंकित मूल्य वाली एक पोशाक। और हमें ज्ञात क्या करना है? प्रत्येक का विक्रय मूल्य। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा क्या 120 अंकित मूल्य वाली एक पोशाक। तो इसमें हमारे पास अंकित मूल्य कितना है? अंकित मूल्य है वो 120 रुपया है। तो एक रुपये पर 20 बटा सौ बट्टा है तो एक एक सौ बीस रुपये पे जो बट्टा होगा 120 रुपये पर बट्टा कितना हो जाएगा? 120 गुणा 20 बटा सौ। तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा? दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कट जाएँगे तो यहाँ पे मैं जो कट रहा है ज़ीरो से ज़ीरो वो मैं काट देता हूँ। एक ज़ीरो ये और एक ज़ीरो ये, नीचे वाले दो ज़ीरो कट जाएँगे तो बारह दूना चौबीस। तो हमारे पास बट्टे की वैल्यू यहाँ पे कितना आ गई? चौबीस रुपया। अब हमें क्या पूछा है क्वेश्चन में? विक्रय मूल्य। तो विक्रय मूल्य क्या होता है? अंकित मूल्य माइनस बट्टा, उसको हम क्या बोलते हैं? विक्रय मूल्य। तो यहाँ पे विक्रय मूल्य हो जाएगा हमारा मूल्य बराबर अंकित मूल्य माइनस बट्टा। तो अंकित मूल्य है हमारे पास एक सौ बीस रुपया और हमारे पास बट्टा कितना है? चौबीस रुपया। तो हमारे पास ये कितना हो जाएगा? विक्रय मूल्य हो जाएगा 120 माइनस चौबीस तो ये हो जाएगा हमारे पास 96 या छियानवे रुपये। तो हमारे पहले 120 रुपये अंकित वाली जो पोशाक थी पोशाक थी, उस पर कितना हो जाएगा? विक्रय मूल्य छियानवे रुपये और बट्टा कितना हो जाएगा? चौबीस रुपये। अब हमारे पास दूसरा क्वेश्चन क्या है? 750 अंकित मूल्य वाली एक जोड़ी जूते। तो यहाँ पे अब दूसरा क्वेश्चन, दूसरा पार्ट करता हूँ। तो दूसरे पार्ट में जो अंकित मूल्य है वो कितना है? सात सौ पचास रुपये। तो सात सौ पचास रुपये पे बट्टा कितना हो जाएगा? सात सौ पचास रुपये पर जो बट्टा हमें मिलेगा वो हो जाएगा सात सौ पचास गुणा बीस बटा सौ। यहाँ पे भी दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कट जाएँगे तो सेवेंटी फाइव गुणा टू तो ये कितना हो जाएगा हमारे पास? वन फिफ्टी या डेढ़ सौ। तो हमारे पास जो विक्रय मूल्य हो जाएगा वो कितना हो जाएगा? विक्रय मूल्य हमारे पास हो जाएगा क्रय मूल्य, अंकित मूल्य है सात सौ पचास रुपये माइनस बट्टा एक सौ पचास रुपये। तो ये हो जाएगा हमारे पास सात सौ पचास में से एक सौ पचास जाएँगे तो कितने बचेंगे? छः सौ रुपया। तो हमारे दूसरे क्वेश्चन का जो विक्रय मूल्य आया वो आया छः सौ रुपये और सात सौ पचास रुपये पे बट्टा कितना आया? एक सौ पचास रुपये। अब हम तीसरा पार्ट सॉल्व करते हैं। तीसरा पार्ट क्या है हमारे पास? दो सौ पचास अंकित मूल्य वाली एक ठेला। तो 250 अंकित मूल्य वाली ठेला पे निकालेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास सबसे पहले अंकित मूल्य कितना है? दो सौ पचास रुपये अंकित मूल्य वाली एक ठेला। अब हमें बट्टा निकालना तो बट्टा कितना हो जाएगा? दो सौ पचास रुपये पे जो बट्टा आएगा हमारे पास वो आएगा दो सौ पचास गुणा बीस बटा सौ। तो ये कितना हो जाएगा हमारे पास पचास रुपये। अब हमारे पास विक्रय मूल्य कितना आ जाएगा? विक्रय मूल्य बराबर अंकित मूल्य माइनस बट्टा। तो जो विक्रय मूल्य हमारे पास आएगा वो हो जाएगा अंकित मूल्य कितना है? 250 माइनस बट्टा कितना है? पचास रुपये। तो ये हो जाएगा हमारे पास 200 रुपये। तो 250 रुपये अंकित एक ठेले पे जो बट्टा होगा हमारे पास वो तो होगा पचास रुपये और हमारा जो विक्रय मूल्य होगा उसका वो कितना हो जाएगा? दो सौ रुपये। धन्यवाद।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।